हाय फ्रेंड्स, मैं ARTI ONLINE PREPARATION में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में हम मध्यप्रदेश के Gk के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेंगे, क्योंकि आपके जो एग्ज़ाम से मध्यप्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा होने वाले हैं उसमें आपका Gk वेरी इंपॉर्टेंट रखता है। तो चलिए आइए फिर देख लेते हैं। जैसे मध्यप्रदेश सरकार द्वारा ज़िले के गठन के क्रम में एक और संख्या की बढ़ोतरी हो गई है, जिसे मिलाकर प्रदेश में जिलों की कुल संख्या बावन हो गई है। मतलब मध्यप्रदेश में अब अगर जिलों की संख्या की बात की जाए तो 52 जिले हैं आपके मध्यप्रदेश में। इम्पॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ज़रूर आपसे पूछा जा सकता है कि मध्यप्रदेश में कुल जिलों की संख्या कितनी है, तो मध्यप्रदेश में कुल जिलों की संख्या बावन हो गई है, यानी बावन है। अब ये देख लेते हैं, क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि प्रदेश का बावनवां जो जिला है वो कौन सा है। तो देखिए, प्रदेश का जो बावनवां जिला है वो निवाडी को बनाया गया है, यानी मध्यप्रदेश का बावनवां जिला कौन सा है तो निवाडी है, निवाडी को बनाया गया है बावनवां जिला। ठीक है, क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं आपसे। ये कहाँ से लिया गया, किस ज़िले में? पहले देखिए जो टीकमगढ़ है, तो टीकमगढ़ ज़िले की एक तहसील हुआ करती थी निवाडी, यानी कि कहाँ से किससे अलग किया गया है निवाडी को, जो मध्यप्रदेश से बना, अब मध्यप्रदेश का एक नया ज़िला बनाया गया है, तो वो है टीकमगढ़ ज़िला, यानी टीकमगढ़ ज़िले से एक तहसील को अलग कर दिया गया है जो कि निवाडी जिसका नाम था, और उसे एक अब ज़िला बना दिया गया है। तो दो क्वेश्चन बन गए हैं कि मध्यप्रदेश में कुल कितने, सॉरी थ्री क्वेश्चन बन गए हैं। मध्यप्रदेश में कुल जिलों की संख्या कितनी है तो बावन है। मध्यप्रदेश का बावनवां जिला कौन सा है तो निवाडी है। और निवाडी जो है किस जिले से बनाया गया है, किस जिले से अलग करके, तो टीकमगढ़ जिले की एक जो तहसील थी उससे अलग करके बनाया गया है। ठीक है, निवाडी प्रदेश के बावनवें जिले के रूप में एक अक्टूबर उन्नीस, सॉरी, 2018 को विधिवत तरीके से अपने अस्तित्व में आया, यानी एक अक्टूबर 2018 को अस्तित्व में आया, यानी बावनवां जो जिला बना वो कब बना, तो वो एक अक्टूबर 2018 को बना। ठीक है, अगला क्वेश्चन इसमें से देख लेते हैं क्या बन रहा है कि वास्तव में 2013 के विधानसभा चुनाव के दौरान मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने निवाडी को जिला बनाने की घोषणा की थी और तत्पश्चात राजस्व विभाग ने अगस्त 2016 में प्रस्ताव भी मांगा था और इसकी औपचारिकताओं को पूरा करने के बाद जुलाई 2018 के प्रथम सप्ताह में गजट नोटिफिकेशन कर दावे आपत्तियां बुलाई गई थी और 29 सितंबर 2018 को मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई राज्य परिषद मंत्रिपरिषद की जो बैठक थी उसमें निवाडी प्रदेश को बावनवें जिले के स्थापना का निर्णय लिया गया था। तो निर्णय जो है 29 सितंबर 2018 को ही ले लिया गया था कि बावनवां जो जिला है वो निवाडी बनेगा, लेकिन अस्तित्व में कब आया, घोषणा कब की गई, वो है आपका अक्टूबर में। ठीक है ना, 1 अक्टूबर 2018 को। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं।
इसमें से और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इसे पॉज करके इसको देख सकते हैं वीडियो को, ठीक है ना। और इसमें जैसे टीकमगढ़ ज़िले की सीमाओं को उससे ए उस उससे ही उसकी तहसील जो है पृथ्वीपुर, निवाडी एवं ओरछा को अपवर्जित करते हुए परिवर्तित करती है तथा इस तहसीलों को समाविष्ट करते हुए एक नवीन जिला निवाडी का सृजन किया गया। यानी जो उसकी तहसील पृथ्वीपुर है और ओरछा है, इन इनसे सब मिला के एक नया ज़िला जो है निवाडी बनाया गया एक अक्टूबर 2018 को। और उक्त ज़िले का जो मुख्यालय है वो निवाडी में ही होगा, यानी इसका जो ज़िले का मुख्यालय है वो निवाडी में होगा। और इसके अंतर्गत जो ये नया ज़िला है, इस नए ज़िले के अंतर्गत पृथ्वीपुर जो है उसकी तहसील की छप्पन पंचायतें हैं। ये भी इम्पोर्टेंट रखता है, इसको भी थोड़ा सा आप रखिएगा माइंड में कि इस ज़िले के अंतर्गत जो पृथ्वीपुर की तहसील है इनकी छप्पन पंचायतें हैं और निवाडी की चौवन पंचायतें हैं। ओरछा की सत्रह पंचायतें शामिल की गई हैं, यानी तीनों को मिला के निवाडी बनाया गया, पृथ्वीपुर, निवाडी और ओरछा, जिसमें पृथ्वीपुर तहसील जो है उसकी सिर्फ छप्पन पंचायतें अपनी खुद की हैं, निवाडी की चौवन और ओरछा की सत्रह पंचायतें हैं। और इस प्रकार यहाँ कुल 127 ग्राम पंचायतें शामिल की गई हैं। तो ये भी पूछ सकता है कि निवाडी में कितनी ग्राम पंचायतें हैं, तो एक सौ सत्ताईस, वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन जो है ग्राम पंचायतें निवाडी में हैं, निवाडी ज़िले में। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा आप माइंड में रखिएगा, क्वेश्चन जो है इन्हीं से पूछे जाते हैं। अगर हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो 1318 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। आबादी यानी पॉपुलेशन की बात करें हम तो चार लाख एक हज़ार इसकी आबादी होगी। निवाडी के नया ज़िला बनने के मध्यप्रदेश के ज़िलों का क्षेत्रफल तथा जनसंख्या क्रम में बदलाव हो गए हैं और अब मध्यप्रदेश का जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा ज़िला है वो निवाडी हो गया है। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए बनता है, ये क्वेश्चंस क्रिएट होता है और बहुत इंपॉर्टेंट है कि मध्यप्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना। जनसंख्या नहीं, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है तो वो निवाडी है जो एक हज़ार तीन सौ अठारह वर्ग किलोमीटर है। तो वह इसका आपको किलोमीटर भी याद रखना होगा, क्षेत्रफल कितना है एक हज़ार तीन सौ अठारह, और आप इसको भी याद रखना होगा जो वेरी इंपॉर्टेंट है कि सबसे छोटा जिला वो निवाडी हो गया है। जनसंख्या की दृष्टि से भी प्रदेश का सबसे छोटा जिला निवाडी हो गया है। तो दो, अब इसमें कुछ ज़्यादा आपको याद नहीं रखना है क्योंकि क्षेत्रफल जनसंख्या दोनों की ही दृष्टि से निवाडी सबसे छोटा जिला हो गया है मध्यप्रदेश का। तो अगर मध्यप्रदेश में सबसे छोटा जनसंख्या क्षेत्रफल में कुछ भी पूछता है तो आपको निवाडी पे टिक करना है, ठीक है। तो पॉपुलेशन वही चार लाख एक हज़ार और अगर क्षेत्रफल की बात करें तो एक लाख तीन, तीन सौ अठारह, सॉरी एक हज़ार तीन सौ अठारह। चलिए थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन इसमें ले लेते हैं जल्दी से।
और इसमें थोड़ा सा इसमें राजस्व के बारे में भी दिया गया है कि अगर निवाडी अलग ज़िला बन जाता है तो कितना राजस्व होगा, कितना नुकसान होना है। टीकमगढ़ को पर्यटन की दृष्टि से भी बहुत नुकसान हुआ है और ज़िले का सबसे प्रसिद्ध जो पर्यटन स्थल ओरछा है वो अब निवाडी का हिस्सा बन गया। ओरछा से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, बहुत अच्छी जगह है, टूरिस्ट प्लेस है ये, है ना। तो इससे जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो एक क्वेश्चन ये क्रिएट होता है कि ओरछा किस ज़िले में हो, किस ज़िले के अंतर्गत आता है। तो अब ओरछा जो है वो आपका निवाडी में आता है, निवाडी में शामिल कर दिया गया है, निवाडी का एक हिस्सा बन गया है, इसलिए अब ये निवाडी में आता है, ठीक है। और ओरछा के अलावा निवाडी तहसील में स्थित जो गढ़ कुंडार का प्रसिद्ध किला था, जो कि हमेशा क्वेश्चन में पूछा जाता था, और पृथ्वीपुर तहसील स्थित जो अकरू अचरू माता का प्रसिद्ध मंदिर भी है, वो भी नए जिले निवाडी में चले गए हैं। तो जो मंदिर वगैरह से क्वेश्चन पूछे जाते थे जिनमें ये इम्पोर्टेंट रखता था, तो ये सब आपके नए ज़िले निवाडी में चले गए हैं। तो इस तरह से जो क्वेश्चन है आपका इम्पोर्टेंट है, तो इस चीज़ पे आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो आपका गढ़ कुंडार का प्रसिद्ध किला है वो भी आपका निवाडी में है, और जो अरछू माता का प्रसिद्ध मंदिर है वो भी आपके नए ज़िले निवाडी में चले गए हैं। और तीन तहसीलों के साथ दो विकासखंड निवाडी और पृथ्वीपुर भी नए ज़िले में शामिल हो गए हैं। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने देखा कि जो आपका नया ज़िला निवाडी है उसके अंतर्गत क्या-क्या आता है, कितने ज़िले हैं, पॉपुलेशन क्या है, उसका क्षेत्रफल एरिया क्या है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमने इससे ली है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसे ही वीडियोज़ लेके आते रहेंगे। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन के साथ फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।